साउथ फिल्मों और कलाकारों को अब पुरे दीश में काफी जादा पसंद किया जाने लगा है जिसके चलते साउथ की काफी सुपहेट फिल्मों का बॉलिवुड में रिमेक बनाया जाता है वहीं साव फिल्मों के दमदार कलाकारों ने बॉलिवुड में काम करना भी शुरू कर दिया है प्रभास की बाद अब एक और दमदार कलाकार मॉलिवूड के गल्यारों में कदम रखने जा रहे हैं तेलगे फिल्मों के जाने माने स्टार्स में से एक श्राई श्री निवास बेलम कुंडा अब बॉलिवुट में डेब्यू करने की तयारी कर रहे हैं तो यह अगर फिल्म के बात किया जाये तो यह S.S. राचा मॉली की निर्देशन बनने वाली फिल्म है जो की प्रभास टरर सुपर हिट फिल्म छितर पदी के हिंदी रिमेक में स्टाई श्री निवास बेलम कुंडा काम करते वे नजर आने वाले हैं वही इस फिल्म के प्रडूसर की बात की जादव पैन स्टूडियो के मालिक जैनती लाल गड़ा इस फिल्म को प्रडूस करने वाले हैं इस फिल्म को लेकर जैनती लाल ने बात करते वे कहा है कि इस फिल्म की कहानी काफी शांदार होने वाली है हमें इस फिल्म के लिए साउथ का एक बड़ा सुपरस्टार चाहिए था जिसके लिए हमारे जहन में साइश श्री निवास नाम आया हमें इस फिल्म में कई बदलाफ करने वाले हैं ये फिल्म अभी तक हमारे प्लैन के मताबिक चल रही है इस फिल्म को लेकर पैन स्टूडियोस के तरफ से एक बड़ा लेटर भी जारी किया गया है वेल दोस्तों आप देखना होगा कि साउथ की फिल्म और एक्टर बॉलिवुड में कामियाब हो पाते हैं या फिर नहीं वेल दोस्तों आपको बता देखें कि इस फिल्म ने प्रभावस को एक बहुत बड़ा स्टार बना दिया था साउथ फिल्मों के फैंस इस खबर के सामने आने की बात काफे जदा एक्साइटिड नजर आ रहे हैं आप इस फिल्म को लिए कितने जदा एक्साइटिड है नेची कमन सेक्शन में जरूर बताए और हमारे चानल को सब्सक्राइब करें